सब्सक्राइब टैग टीवी यूट्यूब चैनल एंड प्रेस ते नोटिफिकेशन पटन करोना पेंडेमिक की अगरचे वैक्सीन दुनिया भर में आ चुकी है मगर इसके बावजूद अभी तक इनसानियत को करोना पेंडेमिक से ठीक ठाक चैलेंच है भारत पाकिस्तान से फिर खबरें आ रही है कि करोना पेंडेमिक फिर से सर्च कर रहा है और यही मसला यॉरप, अमरीका और कैनिड़ा में है यहां कैनिड़ा में भी बात चित होरी है कहीं थर्ड वेव تو इसकी शुरू होने वाली नहीं करोना पैंडामिक की वैक्सीन भी दुनिया के बहुत सरे कंटीज के लिए एक चैलेंज है भारत से कैनिडा भी वैक्सीन पहुँचना शुरू हुई तो यहां पर हिंदू फोरुम कैनिडा की तरफ से उसकी खुश्यां भी मनाईए की शुक्रिया दा किया गया प्राइमिनसे निद्रामूदी का भारत का और यह शुक्रिया प्राइमिनसे जसन टूडो भी भारत का अदा करते हैं कैनिडा के मिनिस्टर्स भी अदा करते हैं कैनिडा के MPs भी अदा करते हैं और इसी सरसे में ये बिलबोर्ट्स आप देख रहे हैं ये पूरे जी टिये में लगे जिनमें इस बात का इजहार किया गया थैंक यू इंडिया एंडिया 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 नेदर मूदी फोर प्रोवाइडिंग वैक्सीन टू कैनिडा एक बहुत ही अच्छा मैसेज है ए एक बहुत बड़ी खाबर है जो भारत के मीडिया आउटलेट्स पे अल्रेडी सर्कुलेट कर रही है इसके साथ साथ आज जम बातचीत करेंगे के पाकिस्तान को करोना वैक्सीन मिल रही है गावी के जरी एक ऑर्गनाइजेशन है जो इम्यूनाइजेशन और वैक्सीन के स सीजफायर की बातचीत भी हो रही है और इस कांटेक्स में भारत की तरफ से एक अच्छा जेस्चर है कि भारत ने पहले ही कहा था कि अगर कोई भी हमसे वैक्सीन मांगेगा तो हम कंसीडर करेंगे लेकिन अब ये कंसीडरेशन थ्रू ऑर्गनाइजेशन आई है तो भारत क कोई इतराज नहीं कि भारत की बनी हुई वैक्सीन पाकिसान भी जाए अगर कैनिड़ा आ रही है इतना दूर साथ समूंदर पार तो पाकिसान के साथ अगर भारत के अच्छे तलकात होंगे तो भारत और भी मदद डारेक्ट कर सकता है बाचीत होगी जगमीत सिंग कैनिड के पॉलिटीशन उनके एक रेलिटेफ ब्रेदर लाउ बताए जाते हैं उनको अलेजडिली आज नैशनल पोस्ट ने कहा है कि जो टोरांटो में भारती कम्यूनिटी का तरंगा मेपल कार रैली हुआ था पीसफुल कार रैली उसमें वाइलिंस करने का उन पर अरोप है और यह कहा जा रहा है कि वो उसके जिमादार हैं पाकिसान में सैनिट की सूर्टेखाल काफी इंटरस्टिंग है सैनिट में जो इलेक्शन हो रहे हैं चेर्मेन के वो आजी हैं उसके जल्स आ जाएंगे लेकिन उससे पहले एक दिन पहले सैनिटर हाफिस करीम ने कहा कि मुझे पैसे दे कर भी खरीने की बात हुई और से ज़्यादा मेरे ओपर दबाव डाला गया और नैप के जरीए मेरे खलाफ कारवाई करने की कोशिश की गई ये भी एक आज का हमारा न्यूज अनैलिसिस का हिस्सा है करोना पैंडैमिक की वैक्सीन कैनड़ा पहुंची इस पर हम जगा लगे और कहा गया के थैंक यू पी एम नरिंदा मूदी और इंडिया फो प्रवाइडिंग वैक्सीन तो कैनड़ा बहुत ही पॉजिटिव मैसेज है ये वह मैसेज है जिस पर कैनड़ा के प्राम मिनिस्टर ने भी शुक्रिया अदा किया था इंडिया का भी और प्र के प्राम मिनिस्टर ने रमूदी ने कहा था कि मैं अपने दोस्त और अपने दोस्त मुल्क कैनड़ा को जरूर वैक्सीन दोगा यही दो अच्छे मुल्कों का अपस में जेस्टर होता है बीच में ऐसे कुछ हैलिमेंट्स हैं जो इस सारे जेस्टर को खराब करने की पाकिस्तान कभी दबाओ था इंटारेक्टली यहां के एक्स्रीमिस ऐलिमेंट्स पर लेकिन वो सब चलता रहता है अल्टीमेटली जो एंड रिजल्ट है वो यह है के भारत से कैनड़ा ने वैक्सीन मांगी और भारत ने कैनड़ा को वैक्सीन देना शुरू कर दी यह एक उसका आउटकम है और यही होना चाहिए कि जो जिन देशों में अच्छी दोस्ती होती है उनके बीच में इस तरह के तल्लकात बनते हैं पाकिस्तान को भी वैक्सीन मिल रही है अभी मैंने पीछे का आप उस पर थोड़ी सी बात करता हूं 45 मिलियन डोजस भारत की बनी वैक्सीन पाकिस्तान जाएगी चाइना से जो वैक्सीन आई थी साइनो वैक्सीन उससे कहीं ज्यादा अब पूरी दुनिया भारत की वैक्सीन पर ट्रस्स करती है पूरी दुनिया भारत को सबसे बड़ी दुनिया की फार्मेसी करार देती है वंडरफॉल ये एक है लेकिन इसके बावजूद सैडली वो चले आ रहे हैं मगर लगता है मैं कई शो से कह रहा हूँ सी स्पायर की जो बात चीत हो रही है और पाकिसान को जो अपने इंटर्नल हलात है जो एकॉनमी का मसला है वो काफी गंबीर है शायद पाकिसान के इस्टैबलिश्मेंट और पाकिसान के अलिमेंट्स इस बात की तरफ आएं कि अब हमें रीजन में वो वाला करदार अदार नहीं करना जो हम करते रहे हैं इस सिल्सान में एक बहुत ही एहम वीडियो है जो मैं आप से बिल्कुल एंड में शेयर करूँगा वो पाकिसान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शाहिद हाकान अबासी का है मगर उससे पहले मैं कैनिडा की सूरते हाल पे थोड़ी सी बाचीत और करूँगा जगमीद सेंग कैनिडा की तीसरी बड़ी पुलिटिकल पार्टी के सर्ब्राः है उनका एक ही एजन्डा होता है एंटाइ इंडिया एंटाइ इंडिया एंटाइ इंडिया और इस चकर में वो हिंदू फोबिक भी हो जाते हैं और जगमीद सिंग एक बृलियंट पौलिटिशन हो सकते थे अगर वो अपना पर्सटनल वेंडेटा लेकर ना चलते मगर उन्हों अपने पर्सटनल वेंडेटा को नहीं अपने सर से उतारा उसको ही लेकर वो अपना धोल बजाते रहते हैं की वज़ा से उनकी अपनी पार्टी में भी पॉजिशन खराब है और लास्ट एलेक्शन हमने देखा कि उनकी लीडर्शिप में एंडीपी ने काफी सीट्स लूज की बाराल ये उनकी चुवाइस है कि क्या वो इस तरह अपनी पॉलिटिक्स किस तरह आगे कर सकेंगे और किन कंटी के हवाले से यरी इंडिया के हवाले से जो कैनिडा का अल्टीमेट दोस्त है अगर दोस्त ना होता तो इतनी सहूले से प्राइमिनिस्टर जस्टिन टूडो क्यों फून करते वैक्सीन लेने के लिए अगर दोस्त ना होता तो तुरंट प्राइमिनिस्टर निर्दा म को यहां पर एक पीसफुल रैली थी बारती कम्यूनिटी की जो तिरंगा मैपल यानी किनेडियन और भारती फलैग्स की एक सॉलिडैलिटी की रैली थी और उसमें भी वेक्सीन मिलने पर खुशी कजार किया गया था उस मौका पर कुछ 40-50 एक्स्ट्रीमिस्टों की गाड़ी है कि वो इलेजडली जगमीद सिंग के बर्दन लौ हैं बहुत बड़ी खबर है अब देखते हैं आने मेले दिनों में यहां के लाइंफोर्स्मेंट इजन्सी यहां के पॉलिटीशन किस तरह इस बात को देखते हैं और इसको कैसे इसका अंधितारा करते हैं लेकिन यह वा वाइलन्स है यह अच्छा नहीं है इसको खत्म होना चाहिए बरहाल आप देखेंगे किस पर आगे आने वाले दिनों हफ़तों में क्या नाइट वालमेंट आती हैं हम आपके सामने उस पर भी चर्चा करेंगे आखर में पाकिसान में जो सैनिट के इलेक्शन हो रहे हैं और उसमें जो चेर्मेंन का इंतहाब होना है और देखने वाली बात यह सब की नजरें लगी हुई है जब जल्ट आएंगे तो क्या मिस्टर यूसफ रजागिलानी जीतते हैं जिनके पास लगता है कि शायद मेजोर्टी हो मगर हकूमती सता पर उनोंने पहले भी मिस्टर साद यूसिस साहब को प्रेशराइज भी किया और ये पाकिस्तान की लौइ एंफोर्स्मेंट की एजन्सियां कर रहे हैं वो कह रही हैं कि ये ना करें आएसाई का नाम लिया है पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शाहिद हाकान अबासी ने मैं चाहूँगा कि ये वि पर्चे शुरू हुए जब से ये इसका सैनेट का शैडूल का एलान हुआ एक ऐसी पुरानी एफ़ यार दो हजार सोला की जिसमें मेरा नाम नहीं था अभी उसमें मेरा नाम डाल दिया गया है सर्फ इसलिए के प्राइश राइश राइज करें और अबनी मर्जी का बोट ले है सके कि आईश रही के अफसलान टेलेफून कर रहे हैं सेनेटर्स को मैं फिर ये कहूंगा नाम बिलकुल लिए जा सकते हैं नाम भी उनके पास हैं लकान tv लेने का यहां मकस्त नहीं हैं यहां मकस्त मुलक के मुफाद की बात करना है इस जमोर्य अमल की बात पकरना है जि आज पाकिस्तान में है हम तो खुश हुए थे जब डी जी आइस पी आर ने कहा जी मैं कि हमारा कोई तालुक सियसत से नहीं है लेकिन इस सैनेट के इलेक्शन में जो हालात पैदा हुए हैं एक दफ़ा नहीं दो दफ़ा नहीं तीन दफ़ा नहीं दसन दफ़ा आफ़ा से सैनेटर्स को ऐसे टेलिफून आई हैं बहुत से नहीं शाद बताया भी ना हो ये बदनसीबी है मुलकी कि अगर हम जमूरी अमल को नहीं चलने देंगे तो पाकिस्तान तरकी नहीं करेंगा हमारी मकसद आज का ये बात पाकिस्तान के अवाम के सामने रखना है ये मुकद हाफिज अब्दलकरीम साब के साथ हुए हैं तो फिर पाकिस्तान में की महीशत के साथ वही होगा जो आज हो रहा है फिर पाकिस्तान के साथ वही होगा जो आज हो रहा है ये बदनसीबी है कि आज भी 73 साल के बाद भी इस 21 सदी में भी हम वो काम कर रहे हैं जो दुनिया मे कोई मुल्क नहीं करता कि हुआ करते थे एक जमाने में आसे पचास साल पहले चाली साल पहले अब कोई मुल्क इस अमल ये काम नहीं करता हम आज भी वो काम अपनाई हैं और उनके असराद जो हैं वो आपको मुल्क में महिंगाई की सूरत में मुल्की महीशत की तबाई की सू यह मकसद था आज इस प्रेस का पाकिसान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर शाहिद खाकान अबासी ने जिस दुख बरे लहजा में बाते की वो आपने सुनी वो बाते मैं नहीं कर रहा या कोई पाकिसानी डीप स्टेट के जो क्रिटिक हैं वो नहीं कर रहे यह वो साहब कर र खर्म लहजे के प्राइम मिनिस्टर हैं जिनके अपने रिष्टे नाते भी इस्टैबलिश्मेंट के साथ हैं इनके अपने खांदान के लोग इस्टैबलिश्मेंट के साथ हैं मगर वो भी दुख से ये बातें कर रहे हैं सुधार के लिए बातें कर रहे हैं वो यह कह रहे हैं उनको फून कर रहे हैं उनको डिरादम कर रहे हैं तो ये आप अंदाजा कीजिए कि अगर मैं इस तरह की बात करूँ या कोई और करेगा तो हम तो घदार हो जाते हैं ये पाकिस्तान के एक फॉर्मर प्राइम मिनेस्टर शरीफ नफस आदमी शायद खाकान अबासी जिनक आप हमारी बात पे गौर ना कीजिए सिर्फ उनके अलफाज देख लीजिए वो कहते हैं कि इसी वज़ा से हम तरकी नहीं कर पारे हमारी मौशी हालत बहुत बुरी है वो ये साफ कहते हैं कि पाकिस्तान जो आज जहां है वो शायद इन्ही रवईयों की वज़ा से है वो सा पाकिसान की बेटरी है लेकिन इन्सानियों की पामाली का ये जो वाकिया है अभी सैनिट के इलेक्शन के सिर्सा में जिस तरह हाफिस अब्दकरीम सैनिटर को फून कर रहे हैं वो कह रहे हैं और भी कई सैनिटर को फून जा रहे हैं कई तो बता देते हैं कई बिचारी ढट साथ भी है, शाहिद खाकान अबासी, उनके अलफाज आप तक पहुंचाऊं और जो पाकिसानी बेहन भाई देख और सुन रहे हैं, उनको अंदाजा हो, कि उनकी आप बाडी लेंगविज देखिए, कि वो मकमल तोर पर एक पेट्राटिक इनसान के तोर पर ये बातें कर रहे हैं, मकर हकाइक सामने ला रहे हैं, और दुख के साथ कह रहे हैं, कि ये सब कुछ बहुत बुरा है, हमें बदल जाना चाहिए, वो कहते हैं कि कंट्रीज या मुमालिक इस तरह की हरकतें जो हैं, जो आज भी हो रही हैं, कुछ 40-45 साल पहले किया करते थे, अब तो 21 सदी है, आज सेक अपने आपको बतलें चेंज हो जाएं, ये हैं उनका मैसिज, मैं सिर्फ उनका मैसिज आपको दे रहा हूं, और और सी मैसिज के साथ आज का जो मुक्तसर नियूज अनालिस है, उसको बाइड अप करता हूं, टैग टीवी को आप देखते रही है, 24-7 हमारी यूट हैं तॉब के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आप हमें स्पॉंसर भी करें, आप में डोनेट भी करें, टैग टीवी साउट एशिया डाट कॉम की वेबसाइट पर जाएं ये टैग टीवी. इंफो की वेबसाट पर जाएं, वहाँ डोनेट का बटन है, आप दुनिया म tag tv international paypal.me slash tag tv international इसके साथ साथ आप patreon पर भी जाके हमें patternize कर सकते हैं आप हमारे patterns बन सकते हैं आज का बिला तकल्लफ तैजिया हमारे news analysis में देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया subscribe tag tv youtube channel and press the notification button झाल सकते हैं